So hi guys, welcome back to another video. तो गाइज आप सबसे पहले ना ये पिक्चर देखो, एंड ये पिक्चर देखने के बाद एक्चुअली मेरे साथ क्या हुआ था मैं आपको बताता हूँ, एंड ये चीज़ें आप लोगों के साथ भी होता होगा। ये पिक्चर जैसे ही मैंने देखी एंड इसके अंदर की आप देखो डेप्थ देख लो, इमोशन देख लो, इतनी सही लग रही थी कि जैसे मैंने इसको देखा, स्क्रॉल कर रहा था रेफरेंस के लिए कि मैं क्या आगे बनाऊँ, एंड ये मुझे जैसे ही दिखा मैंने उसी टाइम पे ये डिसाइड कर लिया था कि इसको मैं डेफिनेटली बनाने वाला हूँ। तो उस टाइम मैंने डिसाइड कर लिया था, थोड़ा दूसरे काम में बिजी था तो स्टार्ट नहीं कर पाया। तो अभी मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूँ और इस video में मैं आपको Outline बनाना बताऊंगा कि किस तरीके से मैंने यहाँ पर Outline बनाई है। तो इसके लिए मैंने ग्रिड मेथड का यूज़ किया है और जो एप्लीकेशन है वो ऑलरेडी मेरे फ़ोन में इंस्टॉल्ड है। बहुत टाइम से मैं ये एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ और मुझे इस एप्लीकेशन से बिल्कुल कोई शिकायत नहीं है। तो इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डाल दूँगा, वहाँ से जाके इंस्टॉल कर सकते हो अगर आपने नहीं किया। और मैं बता दूँ ईजी टू यूज़ है, एक बार आप इसको ओपन करोगे पाँच से दस मिनट लगेगा आपको, पूरा का पूरा जो सिस्टम है इसके अंदर का आप समझ जाओगे कैसे इसे यूज़ करना है, कैसे ग्रिड्स बनाने हैं, कैसे साइज़ डिफाइन करना है, सारी चीज़ें। और अगर इन केस आपको नहीं समझ में आता है तो मैं अपने video का भी लिंक दे दूंगा जहां पे मैंने पूरा एप्लीकेशन के बारे में बताया, इवन मैंने पूरा ग्रिड मेथड के बारे में बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट बताए हैं। तो वो अगर आप जाके देखोगे एंड उसके बाद ये video देखोगे तो आपको बेहतर समझ में आएगा। ग्रिड का साइज़ मैं बता देता हूँ। ग्रिड का साइज़ जो है वो 20 mm इंटू ट्वेंटी एम एम है, मतलब 2 सेंटीमीटर इंटू 2 सेंटीमीटर के ग्रिड्स मैंने बनाए हैं। ए थ्री साइज़ में कितने ग्रिड्स बनेंगे, हॉरिजॉन्टली वर्टिकली, ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगा। आप उस एप्लीकेशन में जाओगे तो वहाँ पे साइज़ डिफाइन करने को होता है, वो डिफाइन करोगे आपको साइज़ मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने ग्रिड बना लिया है। एंड ग्रिड के लिए आप ध्यान रखना है कि प्रेशर आपको कम से कम देना है ग्रिड लाइन अब जब आप ड्रॉ कर रहे हो, क्योंकि ये लाइंस का हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। जब हम Outline बना लेते हैं उसके बाद हमारा काम ख़त्म हो जाता है, फाइनल आर्टवर्क में हमें ग्रिड्स शो नहीं करना होता है। तो इन केस इन शॉर्ट आपको ये समझ में आ जाएगा कि ग्रिड्स की हमें ज़रूरत आगे नहीं है। ठीक है, Outline बनाने के लिए हमें इसकी ज़रूरत होती है, बाकी हमें इसे इरेज ही करना पड़ता है। तो ट्राई करना कि कम से कम प्रेशर लगाओ, क्योंकि अगर आपने प्रेशर लगा के ग्रिड बना दिया तो वहाँ पर आ, मार्क रह जाता है। जब आप पेंसिल को ना थोड़ा प्रेशर लगा के पे, पेपर के ऊपर अप्लाई करते हो तो मार्क रह जाता है जो अच्छा नहीं दिखता। तो इसके लिए आप ये कर सकते हो कि थोड़े से आ, आ, जो डार्क ग्रेड के पेंसिल्स हैं, क्योंकि लाइट ग्रेड में थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि उसमें डार्कनेस नहीं होता, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं हम प्रेशर अप्लाई कर देते हैं। तो इससे बेटर ऑप्शन ये है कि आप डार्क ग्रेड की पेंसिल यूज़ करो, बी टू बी, क्योंकि वो बहुत डार्क होते हैं तो आपको कम से कम प्रेशर में आपको एक विजिबल लाइन देखने को मिल जाएगा और वो अच्छे तरीके से इरेज भी हो जाता है। तो यहाँ पर स्टार्ट आपको एक कॉर्नर से करना है जहाँ पे भी आप करो, चाहे या फिर ग्रिड है तो ग्रिड में ऐसा कुछ रहता नहीं है कि कहीं किस जगह से आपको स्टार्ट करना है। जहाँ पे आपको थोड़ा कन्वीनियंट लगे, आपको थोड़ा ईजी लगे तो आप वहाँ से स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऊपर के साइड से जो हॉर्स के ऊपर जो ईयर है, कान है, वहाँ से मैंने स्टार्ट करा है एंड यहाँ से सारी चीज़ें हमारा स्टार्ट हो जाएगा। एंड you know जैसे यहाँ पे क्या होता है कि जैसे हम किसी ह्यूमन फेस का बना रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हमारा मेन फोकस ये रहता है कि वो फेस मैच करे, और इसलिए हम ग्रिड का भी यूज़ करते हैं क्योंकि वहाँ पे एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। फेस अगर थोड़ा सा भी, अगर कोई भी पोर्शन, कोई भी फीचर, चाहे नोज़ हो, आई हो, लिप्स हो, अगर ऊपर नीचे हो गया, थोड़ा साइज़ में ऊपर नीचे हो गया, तो वो फेस मैच नहीं करता। यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, यहाँ पे आप थोड़ा इजी रह सकते हो जब आप Outline बना रहे हो, क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आ, किसी का फेस मैच कराना है हमें, हमें मेन, मेन जो शेप है, स्ट्रक्चर है हॉर्स का, वो सही से ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा मेजरमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप गेस करके और ऑब्जर्व करके, जितना भी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन आपको रखनी है ग्रिड बाय ग्रिड, वो करके आप कर सकते हो, तो ज़्यादा कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं होती है। जब हम ह्यूमन फेस बनाते हैं तब वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा केयरफुल रहते हैं क्योंकि हमें फेस मैच कराना होता है, वहाँ एक पर्पस होता है जहाँ पे हमें फेस मैच कराना है, एकदम एग्जैक्ट बनाना है। यहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि ऐसा पहचान में नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए मैंने ग्रिड के अंदर कोई कैलकुलेशन नहीं करी है, जितना मुझे ज़रूरत थी ऑब्जर्व करने की वो सारी चीज़ें करके मैंने यहाँ फटाफट से Outline बना लिया। और Outline बनाने में चूँकि इतनी ज़्यादा डिटेल्स हैं नहीं, ज़्यादा पार्ट्स जो हैं वो डार्क हैं, तो Outline बनाने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। ऑलमोस्ट थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट के आसपास मुझे ये Outline बनाने में लगा था। तो इस तरीके से जो हमारा Outline कंप्लीट हमने कर लिया है। एंड जो Outline मैं बना रहा हूँ उसमें जो पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ वो भी अगेन बी ग्रेड की पेंसिल है, क्योंकि मुझे video में स्ट्रोक्स भी दिखाने थे। ऑल्दो मैंने देखो कि इतना ज़्यादा डार्क नहीं किया है तो स्ट्रोक्स उतने क्लियर नहीं दिख रहे। एंड ये चीज़ आपको करनी है जब आप Outline बनाते हो, और अगर आप रियलिज्म में जा रहे हो तो वहाँ पे आउटलाइंस जो है वो आपको कम से कम डार्क रखनी है, मतलब जितना लाइट आप रख सकते हो उतना रखना है, क्योंकि वहाँ पे लाइन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। वहाँ पे जो वैल्यूज़ हम देते हैं वो लाइट एंड शेडो के हिसाब से देते हैं, ना ही एक लाइन खींच के देते हैं। तो वो चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जब भी आप, वो तो यहाँ पे मुझे सूट करना था एंड उसे आ, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा लाइट पेंसिल यूज़ करता तो आप लोगों को वो दिखता भी नहीं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बी या टू बी यूज़ करा है। अदरवाइज़ आपको अगर आप खुद के लिए बना रहे हो और उसे उसको रिकॉर्ड नहीं कर रहे हो तो आप बिल्कुल फ्री हो, आप आराम से बैठ के एच बी या टू एच, टू एच थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, एच बी आप यूज़ करो, बहुत ही सही आपका जो आउटकम है वो आ जाएगा। तो कुछ कुछ एरियाज़ हैं यहाँ पे भी जो मुझे थोड़ा ज़्यादा केयरफुली ड्रॉ करना था। जैसे हेयर आप देखो, हेयर को मैं आ, मेरा ये पर्पस था कि जब हेयर मैं अगर ड्रॉ कर रहा हूँ तो बिल्कुल वो एक्यूरेट जगह पे हो एंड जो बनने के बाद बहुत ही सही दिखे वो। तो हेयर्स मैंने बहुत ध्यान से ड्रॉ करा है एंड नीचे का जो पोर्शन है वो मैंने ध्यान से ड्रॉ करा है। तो यहाँ पे कुछ एरियाज़ है जहाँ पे आप अगर ध्यान से नहीं भी करते हो तो चूँकि वो आगे जाके शेडिंग में डार्क करना है एंड उसमें ज़्यादा कुछ डिटेल्स नहीं देने, तो वहाँ पे मैंने थोड़े बहुत जल्दबाजी में बना दिया। बाकी जो पोर्शंस मुझे लगता है कि यार ये पूरा पोर्ट्रेट का मेन पार्ट है एंड यहाँ पे हम बिल्कुल मिस्टेक्स नहीं कर सकते, तो उसको मैंने ध्यान से ड्रॉ करा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो जहाँ पे आपको लगता है कि यार ये पोर्शन मेन हाईलाइट है पूरे पोर्ट्रेट का, तो वहाँ पे आपको ध्यान से करना, वहाँ पे आपको बिल्कुल भी आलसपनी नहीं करनी है कि फटाफट से बना लेते हैं एंड ऑल। आपको वहाँ पे थोड़ा ध्यान से और टाइम दे के वो चीज़ बनानी है। तो ये चीज़ हमारा बन चुका है। एंड उसके बाद यहाँ पर जो शेप पोर्ट्रेट का हमें रखना है, तो जो एक्स्ट्रा ग्रिड लाइंस बन गया है उसे मैं इरेज कर रहा हूँ ताकि मैं वहाँ पे मास्किंग टेप लगा सकूँ। तो इस तरीके से हमारा फाइनल आउटकम आ चुका है Outline का। एंड ट्राई करूँगा कि जल्द से जल्द मैं इसका सेटिंग कंप्लीट करके अगर ट्यूटोरियल हो पाता है तो मैं ट्यूटोरियल आप लोगों के लिए बिल्कुल मैं लेके आऊँगा। तो आज का video यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।